Hello students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने study YouTube channel XAAM BUDDY पे। स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे एक नए स्पीड टेस्ट की questions को। आपके सामने आपका पहला क्वेश्चन आ गया है, आइए डिस्कस करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन आपका है कि अगर गोल जो है फुटबॉल से रिलेटेड है, गोल किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से, तो बताइए जो बास्केटबॉल है, जो बॉस, ये यहाँ पे वर्ड है बास्केट, ये बास्केट किससे रिलेटेड होगा? तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बास्केट रिलेटेड होगा बास्केटबॉल से। Option D will be your answer. Students, हमें और आपको लगातार ऐसे questions को देखना होगा जो हेल्प करेंगे हमारे एग्जाम में। और मैं आपको बता दूं कि these are the very important, ये प्रैक्टिस लीड कराएगी आपको, ठीक है। इसी के थ्रू आप के आपके मन में ऐसी थिंकिंग बनेगी जिससे आप questions को सॉल्व करना है ना, उनकी बारीकियों को समझना, this is very important. Question देखिए क्या है, O double F I C I A L, कह रहा ऑफिशियल का जो कोड है वह बेटा Q H H K E K C N. बताइए लैंग्वेज का कोड क्या होगा? लैंग्वेज का कोड क्या होगा? नाउ देखिए लैंग्वेज का कोड क्या होगा। अब यहां पर आप देखें, अगर नंबरिंग कर देते हैं तो 15 6 6 9 3 9 1 12 17 8 8 11 5 11 3 14। आप देख सकते हैं डिफरेंस, ये 15 to 17 means plus two, 6 to 8 plus two, 6 to 8 plus two, 9 to 11 plus two, 3 to 5 plus two, 9 to 11 plus two, 1 to 3 plus two and 12 to 14 plus two. यानी कि जो वर्ड्स हैं जब उन्होंने अपना कोड बनाया तो वो कैसे चल रहे हैं, प्लस टू में चल रहे हैं, is it. तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा, लैंग्वेज में भी यही करेंगे। तो भाई देखिए एल से यानी 12 12 2 14 यानी एन हो जाएगा, एन सी हो जाएगा, एन सी और P, N C P, N C P इसमें है, N C P, N C P, ये रिजेक्ट हो गया। ओके, फिर बेटा यहां पर जी यानी कि नौ नौ नाइन है ना, nine plus two eleven, eleven यानी एन सी पी आई, तो यहाँ पे देखिए एन सी पी एल है, यहाँ पे एन सी पी एल है, ये दोनों आपके cancel. Option B will be your answer. बताइए आ रहा समझ में? देखिए नंबर्स की मदद से यही हेल्प हो जाती है।
जब आप नंबर्स को लर्न कर लेते हैं तो सिर्फ हमें उनका डिफरेंस देखना पड़ता है और वो आपको कितनी हेल्प करता है। स्टूडेंट्स जिसका आंसर आता जाए प्लीज वो आंसर देता रहे फटाफट। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं, S P I N S T E R को लिखा गया कोड में R O H M R S D Q, ये आपके वर्ड का कोड है। बताइए, बताइए सेमेस्टर का कोड क्या होगा? What will be code of semester? दीजिए आंसर फटाफट। देखिए अगेन मैं कहूंगा नंबरिंग कर लीजिए, 19 16 9 14 19 25 18 18 15 8 13 18 19 4 17। ओके चलिए अब देखिए 19 टू 18 क्या हो गया भाई, प्लस वन। ये देखिए 16 से 15 है बेटा, है ना, ये 15 तो क्या हो गया माइनस वन माइनस वन। ये देखिए 19 टू 18 बेटा यहाँ भी प्लस वन ही होगा, यस माइनस वन। अब देखिए minus one minus one minus one, यहाँ भी minus one minus one minus one और माइनस वन माइनस वन। यानी कि जब वर्ड से आपका कोड बनाया गया तो उसमें माइनस वन की प्रोसेस चल रही है, वही चीज आप यहाँ पे कर दोगे तो आप देखिए एस से माइनस वन आर हो जाएगा, ई से कम डी हो जाएगा, एम से कम एल हो जाएगा, ई से डी हो जाएगा, ठीक है। और एस से करोगे तो एस से कम करोगे तो आर आ जाएगा। R D L D R, R D L D नहीं है, R D L D R, R D L D R यहाँ नहीं है, R D L D R यहाँ है। आप देखिए, आप देखिए टी से कम करोगे तो एस आएगा, एस इसमें दिया हुआ है जबकि यहाँ पर डी दिया हुआ, आर दिया हुआ है, ठीक है, यही गलत हो जाएगा यहाँ पे D S Q, okay yes E D, लेकिन टी से पहले, टी से पहले आएगा S. Option C will be your answer. Got the point students? Please students comment करते रहिएगा जिनका आंसर आता जाए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बेटा लिखा है 12 रेशियो 72 प्रोपोर्शन 13 रेशियो, ये लीजिए। अब आप देखिए 12 से 72, 12 से 72 कैसे हुए, इंटू 6। अगर यहां पर देखें हम वही चीज अप्लाई कर दें इंटू 6 है ना, तो आप देखें तो 13 6 जा 78, 78, 78 यानी option D will be your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं बताइए, अब यहां पर क्लासिफिकेशन करना है, बताना है वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, लास वेगास और सिडनी, इनमें से डिफरेंट कौन है। तो अगर बेसिक इंफॉर्मेशन भी है आपके पास में तो बड़ी इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि वाशिंगटन, न्यूयॉर्क, लास वेगास और सिडनी में डिफरेंट कौन है। भाई जाहिर सी बात है वाशिंगटन, न्यूयॉर्क और लास वेगास ये सभी अमेरिका के पार्ट हैं, अमेरिका के सिटी हैं, ठीक है। लेकिन सिडनी आप जानते हो ये ऑस्ट्रेलिया का सिटी है, इसलिए टोटली डिफरेंट हो गया इन तीनों से। इसलिए आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, option D, D will be your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। आप कह रहे हैं W Z, W Z F G, is it F G, फिर है आपका यू एक्स और आपका फाइनल है ओ आर। इनमें से बताइए कौन डिफरेंट है। इसके लिए अगर आपको नंबर्स इनके लर्न हैं तो बहुत आसानी हो जाएगी। कैसे देखिए, 23, 26 है ना, ये देखिए कितना प्लस थ्री चल रहा है, ये देखिए ये 6, ये 7 कितना चला प्लस वन, फिर यहां देखिए 21, 24 प्लस थ्री, ये 15, ये 18, कितना चला बेटा प्लस थ्री। आप देख सकते हो plus three, plus three, plus three, but ये कितना है बेटा प्लस वन, इसलिए यही हमारा आंसर हो जाएगा। उन्होंने पूछा विच वन इज डिफरेंट, तो option B will be your answer. Got the point. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। आप देखिए 2 3 7 8 9 1 2 2 1 5 1 7 2 3 4 5। आप बताइए इसमें से कौन सा डिफरेंट है, विच वन इज डिफरेंट। अगर आप देखें तो कई तरीके से आपने इन क्वेश्चंस को इससे पहले भी सॉल्व किया है। हम क्या करते हैं, इनके इंटर रिलेशंस को देखते हैं कि किस प्रकार से ये नंबर अपनी संख्या में ही जो है किस तरह का। बिल्कुल बहुत सही, राइट अमर, सोनू, यस, आंसर दो बेटा इसका दो, which one is different, different का आंसर दीजिए फटाफट। तो आप देखें इसमें 3 2 5 7 12 20 9 1 10 14 5 1 6 1 7 14 2 1 3 2 5 4 9 5 14। ये देखिए इनका जरा सम करिए, इनका सम करिए तो फिर 14, इनका जरा सम करिए तो कितना है बेटा 14, इनका सम कर दीजिए तो कितना है बेटा 14, और यहां करिए तो 5 7 12 plus 8 equal to 20। That's why this one is different. Option A will be your answer.
यस, अब yes, right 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 Sonu, Amar, very good बेटा, बहुत बढ़िया। जिनको आंसर मालूम हो प्लीज वो आंसर करते रहें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 56, 72, 90 और 64। इससे सरल तो क्वेश्चन ही नहीं कोई हो सकता है, सिंपलेस्ट फॉर्म है। फटाफट आंसर दो बेटा, जल्दी से आंसर दीजिए भाई। 56, 72, 90, 64। तो देखिए यहां पर जो आपका ऑप्शन डी है, डी है that is 64। 64 क्या है, आप कह सकते हो 8 का स्क्वायर भी है और 4 का क्यूब भी है, लेकिन क्या बाकी इन लोगों में से कोई है? नहीं है, इसलिए ये जो है एक ग्रुप बना लेंगे। यस राइट बेटा, very good, 64 will be your answer, option D is your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन मार्क के आगे क्या है, हेक्सेन, हेक्सेन है ना, हेप्टेन, हेप्टेन और क्या है, ऑक्टेन। अब देखिए ये आप तभी सॉल्व कर पाओगे अगर आपने बेसिक साइंस पढ़ी है। बेसिक साइंस, यहां तक कि बेसिक जीके में भी जब साइंस पढ़ते हैं हम सामान्य अध्ययन में, उसमें भी कर सकते हो। ये जो है कार्बनिक जो कंपाउंड होते हैं उनके आईयूपीएसी नेम होते हैं। अब आईयूपीएसी नेम जब रखते हैं तो जानते हो आप, कार्बन की संख्या 1 होती तो मेथ, 2 होती तो एथ, 3 prop but pent hex hept है ना, उसी तरीके से। तो जाहिर सी बात है ये कितना है बेटा, हेक्स, हेक्स बोले तो 6, यानी 6 से कम वाला यहां पर आएगा, पांच, पांच कार्बन वाला कहलाता है पेंटेन। यस राइट बेटा, बिल्कुल सही, वेरी गुड, बहुत बढ़िया सोनू, अमर, बिल्कुल you all are right, option will be A, very good बेटा। ये देखिए ये बेसिक इंफॉर्मेशन का यूज है, मैं बोल रहा हूं सभी विषयों में बहुत आपकी पकड़ होनी चाहिए, कम से कम जो बेसिक्स होती हैं वो स्ट्रांग होंगी तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा और 110% क्वेश्चन आते हैं इससे बेटा। चलिए अब देखिए इसमें जरा जल्दी से कह रहे हैं भाई F E F G H I L M N O R S T W X, यहां क्वेश्चन मार्क। जाहिर सी बात है 4 लेटर थे, 5 लेटर थे, फिर 4 हो गए, फिर 3 हो गए, 2 हो गए, तो 1 आएगा, 1 तो आएगा, बट वो कौन सा लेटर होगा जो क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर आएगा। अगर इस चीज को हम देखें, सचिन पाठक बेटा good morning, good morning to all of you students. Share कर दीजिए प्लीज स्टूडेंट्स लिंक को, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर कर दीजिए, ठीक है। देखिए ये प्रैक्टिस बैच पर डे चलता है बेटा, मॉर्निंग में 9 टू 10 पर डे आपकी प्रैक्टिस के लिए, और लगभग सारे टॉपिक से मैं क्वेश्चन लेता हूं। अब यहां देखिए ये कितना है बेटा, ये मान लीजिए 9 है और आप जानते हो 12 है। मैं सिर्फ इसी को देखूं, मैं इसी को देखूं तो ये कितना है बेटा, प्लस थ्री। जरा यहां देखिए ये कितना चल रहा है, ये आपका 15 और ये 18, कितना चल रहा है बेटा, प्लस थ्री। बिल्कुल मुझे भी यही लगता है। चलिए देखिए ये 20 बेटा और ये 23 प्लस थ्री, तो अब यहां पर हम प्लस थ्री कर दें अगर, तो आप जानते हो एक्स के आगे चलोगे 3 स्टेप, तो वाई जेड और जेड के बाद ए, ए आ जाएगा यहां पर, and that is your answer, that is your answer, option A will be your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। यहाँ पे क्या आएगा, ए आएगा ना अमर, बी कैसे आ जाएगा बेटा, ए आएगा, ए विल। देखो सारे लेटर बेटा प्लस चल रहे हैं, सारे लेटर जो हैं वो सब प्लस वन चल रहे हैं। चलिए देखिए E F G H I J छोड़ दो, J K L M N O P Q छोड़ दिया, R S T U V छोड़ दिया, डब्ल्यू एक्स वाई जेड छोड़ दिया, बस ऐसे भी ए आ जाएगा, इज इट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं बेटा, T U T E T U D E N O और क्वेश्चन मार्क। अब यहां पर आप देखिए नंबरिंग कर लोगे तो ज्यादा बेनिफिट मिलेगा इसका। नंबरिंग बेटा क्या है, 20, 21, 4, 5, 14, 15। Now next take the next one, क्या है बेटा, देखिए 20 से आप 4 में आइए, है ना, 14, और यहां पर हम देखें 16, ओके माइनस सिक्सटीन, और यहां पर भी हम आते हैं तो माइनस सिक्सटीन। अब अगर हम देखें यहां पे तो ये 4 से 14 10 हो गया, है ना, T G T G T U V. अच्छा चलिए यहां पर देखें हम अगर प्लस करते हैं, चलो प्लस करके देखते हैं जरा यहाँ पे, क्योंकि ये डिफरेंस तो नहीं बन रहा है। अच्छा चलो 20 में प्लस 10 कर दें अगर हम, प्लस 10 तो बेटा 6 तो चले गए जेड तक, और जेड के आगे प्लस 4 क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। चलिए और 21 में भी 10 कर दीजिए आप प्लस, तो 5 तक आ गया जेड, और प्लस 5 कर दोगे जेड के बाद में तो ये आ जाएगा। वेरी गुड। अब जरा यहां प्लस 10 करिए बेटा, 4 प्लस 10 14 और 5 प्लस 10 15। अब 14 प्लस 10, 14 प्लस 10 कर दो बेटा, तो यहां पर क्या आ गया, 14 प्लस 10 24 यानी एक्स, और 15 प्लस 10 कर दोगे यहां पर तो आ जाएगा आपका Y। X Y will be your answer, option C. Very good.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Nine nineteen thirty nine thirty nine seven nine, okay seven nine. चलिए अब देखते हैं जरा इस क्वेश्चन को भाई, इसमें क्या चल रहा है प्रोसेस देखते हैं। इसमें प्रोसेस को देखिए तो नाइन नाइनटीन है ना, तो मुझे जो लग रहा है बहुत एक बेसिक, अ, वे में सीरीज चलती चली जा रही है। सेवनटीन पे डाउट है बेटा, किस पे डाउट है? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे डाउट है, कौन सा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन था? चलिए देख लेता हूं मैं, अभी तो हम लोग सेवनटीन पे पहुंचे भी नहीं। चलिए इस वाले को देखो, फिर उसको भी डिस्कस कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। देखो बेटा यहां पर एक बेसिक बात ये समझ में आ रही है, नाइन से नाइनटीन यानी कि इंटू टू प्लस वन, यहां भी देखिए इंटू टू प्लस वन, और यहां भी है क्या, यस इंटू टू प्लस वन। तो आप जानते हो यहां पर क्या आ जाएगा बेटा, यहां पर आ जाएगा आपका इंटू टू प्लस वन, और किसमें करोगे, फोर में, फोर टू जा एट प्लस वन, फोर टू जा एट प्लस वन नाइन, यस। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आ जाएगा, option A will be your answer. बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, स्टेटमेंट है कुछ स्त्री वोट नहीं दे सकती, कुछ स्त्रियां राजनीतिज्ञ हैं। तो अगर आप इस क्वेश्चन को देखें और समझें तो देखिए ये आपका स्टेटमेंट है और ये आपके कंक्लूजन है। इनको देखिए और ध्यान से देखिए क्या आंसर आएगा। पहला है आपका कुछ स्त्री वोट नहीं दे सकती, तो भाई ये मान लीजिए स्त्री को रिप्रेजेंट करने वाले हैं और कुछ स्त्री वोट नहीं दे सकती, तो ये मान लीजिए वोट देने की बात आ गई इधर। स्टार का मतलब यह है कि स्त्री की तरफ से कैसा रिलेशन है, सम नॉट का है, सम नॉट का। फिर लिखा है कुछ स्त्रियां राजनीतिज्ञ हैं। अब कुछ स्त्रियां क्या है बेटा, राजनीतिज्ञ है, ये लीजिए। अब देखिए लिखा है कुछ पुरुष राजनीतिज्ञ वोट दे सकते हैं, तो यहां पर आप देखिए ध्यान से, यहां पे पुरुष राजनीतिज्ञ वोट दे सकते हैं कि नहीं, ऐसी ऊपर कोई बात नहीं बताई गई। तो याद रखिएगा जिनके रिगार्डिंग कोई बात नहीं होगी वो कभी भी कंक्लूजन राइट नहीं होगा। ओके, फिर देखिए कुछ राजनीतिज्ञ वोट दे सकते हैं, राजनीतिज्ञ वोट दे सकते हैं या नहीं दे सकते, यहां पर ऐसी कोई बात नहीं बताई गई, बल्कि आपका स्टेटमेंट है कुछ स्त्री वोट नहीं दे सकती, ठीक है, कुछ स्त्रियां राजनीतिज्ञ हैं, ये बोला गया। तो सम नॉट में याद रखिएगा। फिर है कहा कुछ राजनीतिक वोट दे सकते हैं, तो देखिए ये राजनीतिक और ये वोट है, ठीक है।
यहां पर आप गौर से देखिए, राजनीतिक वोट दे सकते, पॉसिबिलिटी को पूछा गया है, पॉसिबिलिटी वाला है, ठीक है। कुछ राजनीतिक वोट दे सकते हैं, तो राजनीतिक वोट में आपको कुछ भी बताया नहीं गया, तो बिल्कुल राजनीतिक का डायग्राम आप यहां ऐसे भी बना सकते थे, बिल्कुल ये पॉसिबिलिटी है, इसलिए second will be right, only second will be right, okay, only second will be right. First वाला क्यों होगा रॉन्ग? क्योंकि मेल पॉलिटिशियन के बारे में बताया ही नहीं गया, ठीक है, जिनके बारे में कोई बात नहीं बताई गई उनके रिगार्डिंग कोई भी पॉसिबिलिटी राइट नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब कह रहे हैं बेटा आई जे के एल, ये याद रखिए ये क्या है, आई जे के एल, यहां पर क्या है आई जे के एल, यस आई जे के एल और एम, पांच दोस्त हैं, के की आय एल की आय से ज्यादा है, किंतु एम की आय से कम है, जे की आय सबसे कम है, एल की आय के की आय से कम है, किसकी आय सबसे अधिक है? ये आप जानते हो रैंकिंग का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बेटा किसमें आता है, रैंकिंग में। देखिए आप करोगे कैसे, कितने पांच, तो इस तरीके के इनइक्वालिटी आप लगा लें, कितने चार लगा लीजिए। देखो एक दो तीन चार पांच, पहला सेंटेंस के की आय एल की आय से ज्यादा है, अब जो के है उसकी आय एल से ज्यादा लेकिन एम से कम है, ये इस तरीके से हो जाएगा। जे की आय सबसे कम है, कह जे की आय सबसे कम है तो जे सबसे लास्ट में होगा। लिखा एल की आय के की आय से कम है, जे की आय सबसे कम है, एल की आय के की आय से कम, L income is lesser than K's income, it is also given, ठीक है। Whose income is the maximum, चलिए देखते हैं। लिखा K's income is more than L, okay, L's income but less than M's income, J's income is the least, L's income is lesser than K, lesser than K, okay. चलो ये तो ठीक है। अब यहां पर आप इसको रखना चाहें तो इस तरीके से रखें, अगर एल के एम, तो यहां पर कौन बचा, आई जे के आई बचा, I will come at the place of number one, है ना, तो ऑप्शन बी कर सकते हैं। वैसे मैं बता दूं बहुत क्लियरली आई के लिए बताया नहीं गया है, यहां पर बहुत क्लियर आप, आपको नहीं बताया गया कि ये पर्सन किससे ज्यादा या किससे कम रखता है। हम चाहें तो एक सीक्वेंस ऐसा भी बना सकते हैं कि एम को आगे रख ले और बीच में कहीं पर, ठीक है। तो इसमें थोड़ी अनसर्टेनिटी है क्योंकि इन क्वेश्चंस में क्लियर होता है, या तो होता है क्लियर या नहीं होता है, फिर उसी के हिसाब से ऑप्शंस भी होते हैं, कैन नॉट डिटरमाइन का होता है, नन ऑफ दीज का होता है। क्योंकि यहाँ पर सब फिक्स रखे हुए हैं तो हम ऑप्शन बी को ही लगाएंगे क्योंकि आई बचा है, उसी को रखना है, उसी को सबसे आगे रख देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, बताइए। एग्जामिनेशन, एक्सप्लिट है ना, एक्सपेंडिचर, एक्सपीरियंस, इनको अगर हम, इनको अगर हम डिक्शनरी के एक ऑर्डर में लगाएं, यानी कि अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लगाएं, जो सबसे पहले एबीसीडी में आता है वो वर्ड सबसे पहले, और जो उससे बड़े लेटर का वर्ड है वो बाद में, तो इस बिहाफ पर हमारा कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगा। देखिए यहां पर हम देखें अगर एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन ई एक्स इसमें भी है, E X, E X, E X, लेकिन तीसरा लेटर जो है वो पी, पी और पी पहले में है ए, तो ए जो है वो पी से बड़ा होता है यानी पहले आएगा, और इसलिए सबसे पहले आएगा फर्स्ट। चारों ऑप्शन में फर्स्ट रखा हुआ है, चलो ठीक है फर्स्ट। उसके बाद क्या आएगा, देखो एक्सपी, एक्सपी, एक्सपी सब में है, लेकिन पी के बाद देखिए ई, ई और एल, तो आप देखिए तीन और चार में क्या है, ई है, जबकि तीसरे दूसरे में एल है, तो ई छोटा होता है यानी पहले आएगा। तो अब तीन और चार में कौन पहले आएगा, तो ई के आगे देखिए क्या एन, यहां आर, एन पहले आता है इसलिए ये दूसरे नंबर पे हो जाएगा थर्ड वाला, दूसरे नंबर पे, इसलिए फर्स्ट, थर्ड, फोर, सेकेंड, ये लीजिए, ये आपका बनेगा order, first, third, four, second, option D will be your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट कह रहे हैं number N U M B E R, number is written one five six eight, one five six eight seven, N U M B E R. Number का कोड है आपका वन फाइव सिक्स एट सेवन। देखिए इस क्वेश्चन को मैं एक बार देख लूं कि मिस्टेक तो नहीं है, तो आप देखेंगे नंबर का जो कोड है वो बेटा इसमें दिया हुआ है, आप देखें number is coded as N U M B R one five six eight nine seven बेटा, eight nine seven, eight nine seven, ये मिसिंग है इसमें, one one five six eight nine seven, ये देखिए यहाँ सही लिखा है, वही मैं कह रहा था कोई मिस्टेक है इसके अंदर, क्योंकि लेटर छह है, नंबर पांच है, इट इज नॉट, अगर होता भी तो फिर, अ, कोडिंग हालांकि ऐसे भी हो सकती है, कोड के लिए कोई फिक्स नहीं है कि ऐसे ही करेंगे, लेकिन फिर भी एक ऑप्शन में एक तरफ लिखा है one five six eight nine seven, eight nine seven, और लिखा barren, B A double R E N, barren का कोड देखिए क्या है, eight four seven seven nine one. अब देखिए यहां पर देखिए, आप देखिए आर के सामने क्या आ रहा है बेटा, सेवन आ रहा है, ई के सामने क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है, यस, यानी जिस नंबर के सामने जो नंबर है वही उसका कोड है। स्टूडेंट फटाफट आंसर दीजिए, आप, आप लोग जल्दी से आंसर दीजिए।
अगर आपने निकाल लिया रबर तो आर के लिए क्या है? सेवन बस सेवन सेवन, और बी के लिए कोड क्या? एट, तो बीच में क्या जाएगा? एट एट, और यू और ई के, ई के लिए नाइन है, यू के लिए five five nine, seven five eight eight nine seven, seven five eight eight nine seven. Option B will be your answer. Very good, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? Next question says, next question को देखें हम अगर, तो भाई अब बताओ यहाँ पे six seven eight five, okay, eight nine one four five twelve fourteen X, got the point. अब देखो और समझो जरा इस बात को। यहां पर आप देखिए किस तरीके से, चाहे सीरीज में चलिए चाहे कॉलम्स में चलिए, है ना, सीरीज या कॉलम्स में चले और देखिए क्या आंसर आएगा। तो इस चीज को हम समझे। अगर देखें आप थर्टी सिक्स फोर नाइन, ओके, देखो बेटा हमने क्या किया, हम क्या करें, इसका स्क्वायर कर दीजिए और इसका स्क्वायर कर दीजिए। अच्छा, इसका स्क्वायर कितना हुआ थर्टी सिक्स और इसका स्क्वायर फोर्टी नाइन, दोनों ऐड कर दीजिए, नौ छः नौ छः पंद्रह के पाँच एक तीन एक चार चार आठ, यानी कि ऊपर की कॉलम्स में, कॉलम्स में चलेंगे, ऊपर की दोनों संख्याओं का योग जो है वो नीचे की तीसरी संख्या हो जाएगी। ओके, बिल्कुल सही, यहां पर भी वही चीज की गई है, स्क्वायर स्क्वायर सम कर दिया, दैट इज योर आंसर बेटा। फिर नेक्स्ट देखिए ट्वेल्व का कर दीजिए वन फोर फोर और इसका कर दीजिए वन नाइन सिक्स, तो जीरो, ठीक है, फोर, और यहाँ पर आ जाएगा देखिए zero ten four fourteen three forty. Option C will be your answer, option C will be your answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। बिल्कुल सही बेटा सोनू, फटाफट आंसर आप लोग देते रहे, बहुत बढ़िया। देखिए मैं कमेंट सबको देख लेता हूं, इसलिए ये ना सोचिएगा कि मैं कमेंट्स नहीं देखता हूं, ठीक है। अब होता क्या है, कन्वर्सेशन में टाइम चाहता है, इसलिए मैं अपने क्वेश्चंस पे फोकस करता हूं बेटा, ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते जाएं, ठीक है ना। अब बात को समझिएगा ध्यान से हमारी, ठीक है। व्हाट इज इंपॉर्टेंट हमको ये देखना है, ओके। जैसे जैसे ये टाइम मिलता है बेटा हम कमेंट्स भी देखते हैं आपकी, ओके। अब देखिए नाइन्टी सिक्स, हाँ इसमें तो बेटा क्या आएगा जल्दी से बताओ भाई। इसमें अगर हम देखें तो एल की वैल्यू, के का अर्थ क्या है, के का अर्थ घटाना है, एल का अर्थ भाग है, एम का अर्थ जोड़ है और डी का अर्थ क्या है, गुणा है। तो ठीक है, वही प्रोसेस हम यहां भी करते हैं भाई। नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स L division four K minus six, M addition eleven, D multiplication nine. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। फोर टू जा, है ना, फोर टू जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन। यहाँ पे आप फिर मल्टीप्लीकेशन करोगे यानी twenty four minus six plus ninety nine. यहाँ पर आप सिक्स सब्ट्रैक्ट कर दीजिए या पहले इनको ऐड कर लीजिए, तो nine four thirteen, ten to twelve minus six equal to one hundred seventeen, one hundred seventeen. Option A will be your answer. Very good. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, C D space E space double D space C D space E. देखिए मैंने इनके लिए कई बार बताया कि छोटे ग्रुप को बना सकते हैं, स्टार्टिंग दो से कर सकते हो, तीन से और चार से, बस इतने से स्टार्टिंग करिए, ना बने फिर आप बड़ा लेकर के जाइए। हम यहाँ पर देखें हमको दो डी लगातार दिख रहे हैं, ऐसा लगता है कि दो जो डी है दो वो पास पास रहेंगे। और, और देखिए एक ये भी बात है कि सी डी के पहले सी आएगा, तो अभी यहाँ पर देखिए, ये देखिए डी के पहले सी आ गया, दो डी पास में है, तो क्यों ना, क्यों ना दो डी तो कर ही लें, सी डबल डी ई। चलिए अब देखो डी के पहले सी, तो सी डबल डी क्या आना चाहिए, ई, ये लीजिए सी डबल डी ई, ये लीजिए, बन गया आपका। तो मैं कह रहा हूं कि पेयरिंग कर लेंगे, जब आप पेयरिंग का आपको बेनिफिट मिलेगा। हमारा बना क्या, D C E D, D C E D, option C will be your answer. Very good. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुरप्रीत दक्षिण की ओर मुंह किए है, डायरेक्शन पर बेटा क्वेश्चन है, question based on direction. Direction का क्वेश्चन देखिए, लिखा गुरप्रीत दक्षिण की ओर मुंह किए है, वह दाएं मुड़कर पैंतीस मीटर चलती है, फिर दाएं मुड़कर चालीस मीटर चलती है, अंत में बाएं मुड़कर तीस मीटर चलती है। अब उसका मुंह किस दिशा की ओर है? इन क्वेश्चंस के लिए मैंने बहुत शॉर्ट ट्रिक आपको बताई है, अगर आप जरा सा गौर करें तो बड़ी सिंपली इनको सॉल्व कर सकते हैं, कुछ करना नहीं है। ये बनाया स्ट्रक्चर, इसमें मेंशन करिए ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। अब देखिए साउथ की ओर मुंह कर रखा है बेटा, किधर मुंह है इसका, साउथ की ओर, ये लीजिए साउथ की ओर टिक लगा दिया। राइट टर्न करेगी तो किधर देखेगी, वेस्ट में थर्टी फाइव मीटर। फिर राइट टर्न किया तो किधर, नॉर्थ में, कितना फोर्टी, और फाइनली वो लेफ्ट में, नॉर्थ को कोई देखे तो किधर अगर टर्न करेगा तो किधर देखने लगेगा, वेस्ट को, वेस्ट को देखने लगा। अब आप लास्ट में किधर देख रहे हो बेटा, वेस्ट को। अब उसका मुख किस दिशा की ओर है, तो option C will be your answer. Now got the answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, लिखा गया है संदीप का एक भाई है जिसका नाम अंकुर है, ठीक है, ये लीजिए, ये हो गया बेटा संदीप, संदीप, संदीप का एक भाई है जिसका नाम अंकुर, ये लीजिए अंकुर, जिसका नाम अंकुर है, संदीप किशन का बेटा है, संदीप किशन का बेटा है, ये लीजिए किशन हो गए। बलजोर किशन के पिता, अब ये लीजिए बलजोर यहां आ जाएंगे, बलजोर, अंकुर बलजोर किशन के पिता है, अंकुर बलजोर से, तो अंकुर कौन हुआ बेटा? देखिए बलजोर के पुत्र का पुत्र, तो सन सन क्या होता है? पौत्र हो जाता है। या ऑप्शन ए देखिए पोता, या ऑप्शन यहां देखिए a grandson. Got the point. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, यहां से लेना सर,
इम्पोर्ट फाइल रुके भाई वो ई ई यूएसबी ड्राइव इस पीसी के नीचे सामने सर सामने। हाँ। इसमें बारह तारीख ऊपर। हाँ इसके डबल क्लिक करिए। पीपीटी टू हाँ ऊपर वाली ऊपर वाली।
ये चलिए आप देखिए क्या क्वेश्चन बेहतरीन आ गया आपके सामने। बताइए एनालॉजी का है, उगते सूरज का देश, उगते सूरज का देश अगर बेटा है आपका जापान, तो बताइए लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन, इसके नाम से आप किस कंट्री को एसोसिएट करेंगे? बेहतरीन जीके का क्वेश्चन है, सबका बेनिफिट हो जाएगा reasoning के साथ साथ में जीके भी, और ये क्वेश्चन आया हुआ है जीके में। तो land of the thunder dragon जानते हो किसको कहते हैं? बहुत क्लियर है बेटा, भारत को नहीं कहते हैं, श्रीलंका को भी नहीं कहते हैं, पाकिस्तान को भी नहीं कहते, फिर क्या बचा हमारे पास? Bhutan. Option A will be your answer, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, yes option A will be your answer. Next question देखिए, C D P Q G H, C D C D P Q है ना, सी डी तीन चार सोलह सत्रह सेवन एट, बताइए यहां पर thirteen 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 seven twenty, okay जल्दी से दीजिए आंसर। तो आप देखोगे बेटा यहां पर हम देखें तो ये हमें थ्री टू सिक्सटीन लग रहा है बेटा, प्लस थर्टीन और फोर टू सेवनटीन प्लस थर्टीन, तो यहां प्लस थर्टीन कर देंगे, सेवन थर्टीन ट्वेंटी यानी टी, और यहां थर्टीन कर देंगे तो आ जाएगा U, T U will be your answer, option B, option B will be your answer. बढ़िया, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है E F, E F ratio J A proportion N O, ठीक है भाई, यहां देखें ये five six ten one fourteen fifteen, तो यहां पर अगर हम देखें तो प्लस फाइव है और माइनस फाइव है, प्लस फाइव कर देंगे अगर देखो बेटा यहाँ फाइव से टेन कितना है, plus five, six to one कितना है, माइनस फाइव, फोर्टीन से कर दीजिए तो यहाँ पर प्लस फाइव कर दीजिए, fourteen plus five nineteen, that is S. और यहाँ करेंगे अगर आप माइनस, माइनस फाइव करेंगे तो आपका जे आ जाएगा, S J. Option C will be your answer. Very good, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ऑप्शन सी राइट होगा बेटा, इसका ऑप्शन सी राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। सेवनटीन रिलेटेड है फोर नाइनटी थ्री से, तो फाइव फाइव वन का रिलेशन किससे होगा? ओके चलिए देखते हैं हम इस चीज को। अगर आप देखें यहां पर फोर नाइन थ्री का डिवीजन कर दें, टू जा थर्टी फोर, वन फिफ्टी थ्री, ओके, यानी सेवनटीन नाइन जा, ओके। चलिए डिवाइड हो रहा है नाइन टाइम्स, तो देखिए अगर हम यहाँ पर ये किससे डिवाइड होगा या किसका प्रोडक्ट जो है वो ट्वेंटी नाइन आ जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी नाइन। तो यहाँ देखिए नाइनटीन से, आई थिंक नाइनटीन से डिवाइड करिए, आप देखेंगे यहाँ भी, यहाँ भी जो है ये ट्वेंटी नाइन टाइम जाएगा, ट्वेंटी यानी नाइनटीन का ट्वेंटी नाइन, फाइव हंड्रेड फिफ्टी वन, ऐसे ही बेटा सेवनटीन का जो है ट्वेंटी नाइन टाइम्स four hundred ninety three. Yes बिल्कुल सही, option C will be your answer. Got the point. देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन है, ये नोट करने वाला क्वेश्चन है बेटा। ऐसे प्रो-, ऐसे क्वेश्चन जिनमें कोई एक्स्ट्रा कुछ अगर कोई बात आई है तो उसको नोट करते रहिए। Analogy, inserting the missing number, classification, series, इन सब में ऐसे ही थॉट्स आपके हेल्प करेंगे। ये नहीं है कि पर्टिकुलर कोई कॉन्सेप्ट आपको लीड करा पाएगा। बिल्कुल सही अमर, राइट बेटा, वेरी गुड। अब देखिए हम यहां पर बात करें बिस्मिल्लाह खां, सीवी रमन, होमी जहांगीर भाभा, विक्रम साराभाई, आप बताओ इन चारों में कौन डिफरेंट है? बहुत बेसिक बात, बड़ी ही सामाजिक और बेसिक बात आई है सामने। प्योर जीके का एक प्रकार का क्वेश्चन है जो आया किसमें, REASONING में। आप सब जानते होंगे कि भाई विक्रम साराभाई, होमी जहांगीर भाभा और सीवी रमन, जल्दी से आंसर दो। वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे। ये तीनों के तीनों साइंटिस्ट हैं, बट बिस्मिल्लाह खां संगीत से रिलेटेड है, ये संगीत से रिलेटेड होंगे। Option A will be your answer, बिल्कुल सही। या समित, अर्जुन, बिल्कुल सही। Amar, you all are right, very good बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताओ, V R L H S W F B, which one is different? कौन इन लोगों में से अलग है भाई, कौन अलग है इन लोगों में से? तो देखिए ये 22, ये बेटा 22, ये 18, ओके, 12, 8, 19, 23, 6, 2। अब आप देखो जरा यहाँ पे, तो यहाँ इन दोनों का डिफरेंस बेटा कितना है, 4 का, इनका 4 का, इनका 4 का, और यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर भी आपका 4 का है। ओके, अब विच वन इज डिफरेंट, तो हम ये भी कह सकते हैं, देखो ये क्या हुआ 8 2, देखिए इधर मतलब माइनस फोर है बेटा, माइनस फोर, जैसे इसमें क्या है माइनस फोर, ओके, यहां भी क्या बेटा माइनस फोर, मतलब माइनस फोर इसमें भी, माइनस फोर इसमें भी, और माइनस फोर इसमें भी। पहले से दूसरे वाले में माइनस फोर है, लेकिन बेटा ऑप्शन सी में पहले से दूसरे वाले में आपका प्लस फोर चल रहा है और इसीलिए क्लासीफाई हो जाएगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, राइट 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 बेटा। हमारा जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन जो है वो C will be your answer, S W, yes right. चलिए ये लीजिए, इसको देखिए, 863 785 9 791 647, which one is different? हम देखिए इसमें अगर सबसे पहला काम एडिशन का करें हम इसमें, तो आठ छः आठ छः चार तीन सात, ओके, सत्रह नौ आठ आठ सात पाँच बीस नौ सात सोलह एक सत्रह छः चार दस सात सत्रह, ओके, बिल्कुल बहुत बढ़िया क्वेश्चन स्टूडेंट्स, क्लियरली आपको दिख रहा होगा। जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए। मुझे तो इसमें एक आंसर लग रहा है और वो आंसर आपका बेटा ये ऐसे है, देखो 8 6 3, जब इन तीनों का सम कर दिया बेटा तो 8 6 14 और 3 17, ठीक है। यहां देखिए, यहां देखिए 7 प्लस 9 प्लस 1 बराबर 17, ये देखिए 6 प्लस 4 प्लस 7 बेटा कितना 17। लेकिन जरा आप इसका करिए, इसका 7 प्लस 8 प्लस 5 बराबर कितना आ रहा बेटा 8 7 15 5 20, यही तो डिफरेंट हो गया। यस अमर, राइट बेटा, option B will be your answer, option B is your answer. कितना बढ़िया इसमें इन्होंने क्लासिफिकेशन के लिए लगाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें बताओ बेटा जल्दी से, जल्दी से बताओ, मैं आपको per day analogy, classification series और इंसर्टिंग द मिसिंग नंबर के क्वेश्चन यहाँ पे करवाता हूं। जितने समझदार होंगे वो इन क्वेश्चंस को जरूर नोट करते होंगे जिसमें इनको ज्यादा से ज्यादा हेल्प मिले। बताइए भाई, 3284, 4058, 2137, 2363, which one is different? तो इसमें एक बेसिक बात ये समझ में आ रही है कि अगर आप लास्ट की जो टू डिजिट्स हैं उनको देखिए जरा गौर से। यहां देखो, देखो बेटा, एट फोर जा, एट फोर जा थर्टी टू, डन, एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है, फाइव एट जा, फाइव एट जा फोर्टी, ये भी हो गया, ठीक है। अब यहां पे देखिए थ्री सेवन जा या सेवन थ्री जा, वट एवर, ये आपका कितना है ट्वेंटी वन, ये तीनों सिमिलर हैं, लेकिन क्या सिक्स थ्री जा एट्टीन आ रहा है? नहीं, यहां पे आपका यही वाला क्लासीफाई कर जाएगा, that is your answer. Okay, yes yes very good, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें देखिए, इसमें देखिए यूनानी सभ्यता, रोमन सभ्यता, फारसी और सिंधु सभ्यता, बताइए। अच्छा, यहां पर सीरीज दी है, मेसोपोटामिया सभ्यता, मिस्र की सभ्यता और चीन की सभ्यता। आप बताइए यहां पर कौन सा आएगा, यहां पर कौन सा आएगा, जल्दी से दीजिए आंसर। सीरीज को फॉलो करना है हमको। तो भाई आपको मैं बता दूं कि अगर सिविलाइजेशंस की बात आती है तो याद रखिएगा मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन कंसीडर की गई है, मिस्र की की गई है और चीन की की गई है। और इन चार में से अगर बात करें तो सिंधु की सभ्यता कंसीडर की गई है, बाकी ये कोई भी सभ्यता सिविलाइजेशन में कंसीडर नहीं की गई है। Option D will be your answer. Got the point? Option D will be your answer. तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का सेशन। इसके ठीक बाद आपकी मैथ्स की चलेगी प्रैक्टिस सेट दीपांकर सर के द्वारा। सो प्लीज बने रहिएगा। थैंक यू, आज के लिए धन्यवाद।